बाहुपली फेम भलाल देव इन दिनों सुर्खियों में हैं फिल्म में राणा दगुबत्ती मस्क ललुक में दिखाई दिये हैं लेकिन रियल लाइफ में भी वो कुछ कम स्ट्रॉंग नहीं है दरसल हाल ही में राणा ने अपने एक इंटरव्यू में खुलासा किया है कि उन राणा ने खुद स्वीकार किया है कि वो एक आँख से अंधे हैं राणा हाल ही में एक मोटिवेशनल तेलगु चाट शो में पहुंचे थे जहां राणा ने ये खुलासा करते हुए कहा क्या मैं आप लोगों को एक बार बताऊं मैं सीधी आँख से अंधा हूँ मैं सिर्फ अपनी लेफ्ट आँख से ही देख सकता हूँ एक व्यक्ति ने मुझे मरने के बाद बच्पन में आँख डोनेट की थी लेकिन उसमें रोशनी कभी नहीं आई मैं अगर अपनी लेफ्ट आँख बंद कर लूँ तो मुझे कुछ दिखाई नहीं देता है राणा ने आगे ब पाकियों का भी ध्यान रखना है हाल ही में काजोल का एक विडियो खूब वाइरल हो रहा है जिसमें वो अपने फ्रेंड के रेस्टरांट में दोस्तों के साथ बीफ का स्वाद ले रही है इसके बाद से ही इन्हें सोशल मेडिया पर खूब ड्रोल किया जा रहा है हाला कि काजोल ने सफाई देते हुए कहा है कि वो डिश गाएं के मीट की नहीं बलकि भैस के मीट की थी मैं ये क्लारिफिकेशन इसलिए दे रही हूँ क्योंकि ये एक सेंसिटिव मैटर है और लोगों की रिलिजियस सेंटिमेंट्स को ठेस पहुँच सकती है जो मेरा इंटेंशन बिलकुल भी नहीं है वही काजोल के स्पोक्सपर्सन के मताबिक भी डिश में सर्व किया गया मी भैस का ही बताया गया है बता दें की विडियो काजोल ने ही सोचल मीडिया पर शेयर किया था लेकिन ट्रोल किये जाने के चलते उन्होंने इसे हटा दिया है अक्टर विनोद खन्ना की डेथ सब के लिए दुखत खबर थी जब राजनीती में आए थे तो दिल से चाहते थे कि भारत पाकिस्तान के बीच अमन कायम हो इन दिनों उनका एक विडियो खूब देखा जा रहा है जिसमें वो पाकिस्तान के एक प्रोग्राम में डांस करते हुए नजर आ रही है 27 एप्रिल को शेयर किया ये विडियो ट्विटर पर अब कई बार शेयर किया जा चुका है विडियो में विनोद खना और रेखा आबिदा परवीन के एक लाइव पर्फॉर्मेंस में डांस करते हुए नजर आ रही है इतना ही नहीं विडियो में विनोद खना और इमरान खान भी डांस करते नजर आ रही है क्रिकिटर से राजनेता बने इमरान खान ने विनोध खना की डेथ पर सोशल मीडिया पर शोक जताया था इमरान खान ने लिखा था कि 1989 में विनोध खना एक बार शौकत खानम अस्पताल के चारेटी प्रोग्राम में शामिल होने के लिए लाहोर आये थे ये विडियो इसी प्रोग्राम का है हाल ही में बाहुबली पाथ 2 का एक विडियो वाट्साप पर वाइरल हुआ है जिसमें ये साफ पता चलता है कि राजमाता शिवगामी ने ही कटपा को ये आदेश दिया था कि वो बाहुबली को मार दे विडियो में भलाल देव और बिजल देव भी नज़र आ रहे हैं जो इस साज़िश का हिस्सा है बता दे की डारेक्टर एज एस राजा मॉली की ये फिल्म 28 सेप्रिल को रिलीज हुई थी और फिल्म ने अब तक कई बड़े रिकॉर्ड तोर दिये हैं सोर्सिस के मताबक बाहुबली ने इंडिया में पिछले तीन दिन में करीब 335 करोड रुपे की कमाई की है अक्ट्रिस रिया सेन ने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम पर कुछ फोटोस शेयर की हैं इन में से एक फोटो में वो टॉप लेस नज़र आ रही हैं फिल्म स्टाइल से डेब्यू करने वाली रिया फिल्म इंडास्ट्रि में लंबे समय से हैं लेकिन उन्होंने आज तक कोई हिट फिल्म नहीं दी है काफी टाइम से सिल्व स्क्रीन से गायब रही रिया ने फैंस को अट्राक्ट करने के लिए कुछ फोटोस शेयर की हैं उनके द्वारा शेयर की गई टॉपलेस फोटोस सोचल मीडिया पर खूब वाइडल हो रही है रिया इंस्टाग्राम पर एक्टिव रहती हैं फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई